Hello friends, vocabulary session part three में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है, जिसमें मैं आपके लिए एसएससी बैंक के previous year synonym और antonym के क्वेश्चन को पूरी तरह कवर कर रहा हूँ। अगर आप इस वीडियो को अच्छी तरह देखते हैं तो बहुत सारे वर्ड्स आपको कुछ मिनट में ही याद हो जाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला वर्ड है अफेक्शन। अफेक्शन मतलब होता है स्नेह, अनुराग, अनुरक्ति भाव, मनोभाव, प्रवृत्ति, झुकाव या लगाव। इसका synonym होता है attachment, liking, love, fondness, loyalty, sentiment. अगर इसका antonym देखा जाए तो इनमिटी, हेटर्ड, डिसलाइक। यानी हम किसी से अगर लगाव करते हैं, किसी के प्रति झुकाव है, स्नेह है, तो उसका उल्टा क्या हो जाएगा कि दुश्मनी, नफ़रत की भावना। हेटर्ड मतलब नफ़रत की भावना, डिसलाइक यानी कि नापसंदगी की भावना हो, तो वो antonym हो जाएगा अफेक्शन का। अगला वर्ड है एग्रीगेट। एग्रीगेट मीन्स होता है समुदाय या समूह, समिष्टि, संचयन, समुच्चय, मिलाव, एकत्र करना या हो जाना, या संपूर्ण या कुल, यानी कि कुल योग, कुल जो अमाउंट होता है उसी को हम एग्रीगेट बोलते हैं। जैसे एग्ज़ाम में अगर हम पांच विषय का एग्ज़ाम देते हैं तो सभी विषय का अलग-अलग नंबर आता है और सबको एक साथ जोड़ करके तो उसको बोला जाता है एग्रीगेट मार्क्स, यानी कि टोटल मार्क्स। इसका synonym हो जाएगा amount, sum, total, totality, entirety and gross. इसका antonym हो जाएगा अगर कुल टोटल सम को जोड़ना है तो उसका सिंगल हो जाएगा, उल्टा इंडिविजुअल हो जाएगा, सेपरेट हो जाएगा, अलग। अगला वर्ड है एग्रेसिव। एग्रेसिव मीन्स आक्रामक, आक्रमणशील, लड़ाकू, उत्साही, उद्यमशील या गुस्सैल, जो कुछ बात को लेकर के तुरंत आक्रामक हो जाता है, लड़ने को तैयार हो जाता है, उसे एग्रेसिव बोलते हैं। जैसे इसका synonym हो जाएगा होस्टाइल, यानी शत्रुतापूर्ण पूर्ण उसका भावना हो, शत्रुतापूर्ण उसका भावना हो। मिलिटेंट, लड़ाकू, कॉम्बैटिव, कंटेंटियस, बेलिजरेंट, अटैकिंग, ये सब का भी मतलब वही होता है जो एग्रेसिव का मतलब होता है। इसका antonym हो जाता है complacent, laid back, easy going, जो विनम्र हो, मेहरबान हो, किसी के प्रति मेहरबान हो, लड़ने को तैयार नहीं, मतलब इजी गोइंग का हो, जैसे चल रहा है उसे चलने देना।
अगला वर्ड है एग्री। एग्री मीन्स सहमति या राजी होना, मान लेना, से मेल खाना, समझौता करना, के अनुकूल होना या किसी चीज़ को स्वीकृति देना, ये एग्री होता है, जिसका synonym accept, consent, nod, accede, tally या कॉन्कर। इसका antonym क्या हो जाएगा? अगर सहमत नहीं है तो असहमत, डिसएग्री, डिफर, उससे मेल नहीं खाना, अंतर हो जाना यानी कि डिफर, कॉन्ट्राडिक्ट, समझौता करना यानी कि समझौता नहीं, उससे क्या होना, कॉन्ट्राडिक्ट हो जाना, उससे अलग, वो कुछ कह रहा है और आप कुछ कह रहे हैं, उससे सहमत नहीं है, कॉन्ट्राडिक्ट वहाँ पर वर्ड यूज़ हो जाएगा। अगला वर्ड है अलर्ट। अलर्ट का मतलब होता है चौकन्ना, चौकस, सतर्क, फुर्तीला, तेज, चेतावनी, संकट सूचना, आकुल स्थिति या सावधान रहना। इसका synonym हो जाएगा observant, vigilant, wary, watchful, keen या विटेड। तो इसमें वर्ड विलिजेंट, वेरी और विटेड ये सब इम्पोर्टेंट वर्ड है, जिसका मतलब चौकन्ना, चौकस, सतर्क या फुर्तीला होता है। अगर इसका antonym हो जाएगा तो क्या, एट स्लीप जो चौकन्ना नहीं है, ड्राउजी, इनअटेंटिव जो सावधानी नहीं रखता है कुछ चीज़ के प्रति, असावधान है, ड्राउजी फीलिंग कर रहा है मतलब वो सुस्त है किसी चीज़ के प्रति, सावधान नहीं है। अगला वर्ड है अलायंस। अलायंस मतलब होता है मैत्री, संधि, संश्रय, साम्य, सहयोग, संसर्ग, संबंध या साहचर्य। इसका synonym होता है coalition, league, union, association, group and confederation. ये सब का भी मतलब मैत्री, संधि या सहयोग होता है। अगर इसका antonym देखा जाए तो एंटागोनिज्म। एंटागोनिज्म मतलब शत्रुता, भावना कैसा हो, शत्रुतापूर्ण हो। डिस्कॉर्ड मतलब उससे सहमत नहीं हो, हॉस्टिलिटी शत्रुता। अगला वर्ड है एलोन, जिसका मतलब होता है अकेला, सिर्फ, मात्र, निर्जन, केवल, अकेले, जिसका synonym होता है lonely, single, solitary, detached, isolated, apart. इसमें से सॉलिटरी वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है, और ये आइसोलेटेड भी इम्पोर्टेंट है, डिटैच्ड भी। तो आप इसको ध्यान दे करके कॉपी पर नोट कर सकते हैं और लिख सकते हैं। जो मीनिंग आपको नहीं पता हो उससे ध्यानपूर्वक कॉपी पर नोट करें, और वीडियो को एक से एक बार में अगर नहीं हो पा रहा तो दो बार तीन बार में आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं, जिससे आपको हमेशा के लिए ये वर्ड याद हो जाए और आपके आने वाले एग्ज़ाम में कोई दिक्कत न हो पाए।
इसका antonym होता है टुगेदर, मतलब अगर अकेले रह रहे हैं कोई तो उसको साथ में अगर रहेगा तो वो उसका antonym हो जाएगा, उसका विपरीत हो जाएगा। अकम्पेनिड, अकम्पेनिड का मतलब हो जाता है ये भी कि अगर साथ में मिलकर रहना, एस्कॉर्टेड। तो ये सब वर्ड जैसे टुगेदर तो आप जानते होंगे, लेकिन ये दोनों वर्ड इंपॉर्टेंट है तो आप इसे ध्यान में रखें। अगला है अमेजिंग, जिसका मतलब होता है आश्चर्यजनक, विस्मयकारी, अचंभित करने वाला। ऐसा चीज़ आपको देखने में जो अचंभित कर दे, बेहद खूबसूरत, नायाब, शानदार, तो ये अमेजिंग का मतलब होता है, जिसका synonym astonishing, fantastic, fabulous, incredible, marvellous and wonderful. तो आज से आप अमेजिंग, अगर कोई वर्ड आपको अमेजिंग लगे, बेहद खूबसूरत लगे, तो उसके जगह पर आप अमेजिंग छोड़कर एस्टोनिंग यूज कर सकते हैं, फैंटास्टिक यूज कर सकते हैं, फैबुलस यूज कर सकते हैं, इनक्रेडिबल यूज कर सकते हैं, जिससे आपको ये सब वर्ड अगर यूज में लाते रहेंगे तो आपको हमेशा याद रहेंगे। तो आप जो वर्ड याद है तो उसका नया वर्ड यूज़ करें, जिससे आपको नए नए वर्ड सीखने में आसानी हो। अगर इसका antonym की बात करें तो इसका antonym हो जाता है ऑर्डिनरी, जो उतना खूबसूरत ना हो, साधारण हो, कॉमन प्लेस, जो कॉमन हो, सामान्य हो, एवरेज में हो। अगला वर्ड है एम्बिशियस, जिसका मतलब होता है अति महत्वाकांक्षी, उच्चकांक्षी, अभिलाषावादी। तो इसका synonym अगर बात किया जाए तो aspiring, desirous, emulous, eager, longing और आर्डेंट। ये सब मीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी का इच्छा, जो इच्छा से भरा हुआ हो, डिजायर से भरा हुआ हो, तो उसको एम्बिशियस बोलते हैं, जिसके जिसके पास बहुत महत्वाकांक्षा लेकर के अपने जीवन में आगे बढ़ रहा हो, उसके जीवन में इच्छाएं भरपूर मात्रा में हो, जो कि कभी ख़त्म न होने वाली हो, तो उसको एम्बिशियस बोलते हैं, अति महत्वाकांक्षी। इसका antonym क्या हो जाएगा? कंटेंट, अनएज्यूमिंग, सेटिस्फाइड, यानी कि अब उसके जीवन में उतना इच्छा नहीं रहा, जो है उसमें क्या है, सेटिस्फाइड है, संतुष्ट है, अनएज्यूमिंग है, ज़्यादा कुछ आगे के बारे में नहीं सोच रहा है, तो उसका antonym हो जाएगा। अगला वर्ड है अमेंड। अमेंड का मतलब संशोधन करना, सुधारना, सुधर जाना, बदलना या उन्नयन। जैसे आपने पढ़ा होगा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, मतलब जो पहले से अगर था उसमें और उसमें अगर कुछ संशोधन करना है, सुधारना है, तो उसके लिए वर्ड हम लोग यूज करते हैं अमेंड, जिसका synonym हो जाता है इम्प्रूव, करेक्ट, रेक्टिफाई, यानी कि फिर से उसको सुधारना।
Redress, revamp, ameliorate. Ameliorate जो वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वर्ड जिसका मतलब होता है सुधारना, ये एग्ज़ाम में बहुत बार पूछा जा चुका है। अगर इसका antonym हो जाएगा तो क्या, ब्लेमिश, इम्पेयर, रोशन। सुधारने के बजाय क्या होना करना, बिगाड़ देना, उस बात को बिगाड़ देना, तो रोशन कर देना, बर्बाद कर देना, इम्पेयर कर देना या ब्लेमिश कर देना। अगला वर्ड है एसेंड, जिसका मतलब होता है चढ़ना, आरोहण करना, बढ़ना, राज सिंहासन पर बैठना, प्रभुत्व पाना, आधिपत्य या स्थापित करना। आपने मैथ में पढ़ा होगा असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग ऑर्डर मतलब आरोही क्रम में और डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब अवरोही क्रम में, यानी कि छोटा से बड़ा जाना तो उसको असेंड करना, नीचे से ऊपर जाना। जैसे राज सिंहासन पर बैठना, तो राज सिंहासन पर बैठने से पहले वो उससे कम पद पर होगा। प्रभुत्व पाना, किसी चीज़ में आगे बढ़ जाना, मतलब वो पहले कम था, अब उससे ज़्यादा पावर मिल गया, प्रभुत्व आ गया उसके पास। तो राइज इसका synonym हो जाएगा राइज, माउंट। माउंट मतलब क्या हुआ, चढ़ना, नीचे से ऊपर। स्प्रिंग, क्लाइंब, सोर, इंक्रीज, ये सब इसका synonym हो जाएगा। अगर antonym का बात किया जाए तो इसका डिक्लाइन, अगर ऊपर जा रहे हैं तो क्या होगा, उसका उल्टा हो जाएगा, नीचे आना, डिक्लाइन करना, डिसेंड करना, उतरना, लोअर यानी कि कमी आना। अगला वर्ड है असिस्ट। असिस्ट का मतलब हो जाता है सहायता करना, सहयोग देना या में शामिल होना, किसी चीज़ में शामिल होना या भाग लेना या मदद करना, तो असिस्ट होता है। इसका synonym मदद करना का क्या हो जाएगा, हेल्प, सपोर्ट करना, एड सहायता करना, अवेट, रिलीव या बैक। इसका antonym हो जाएगा हिंडर। सहायता करना का उल्टा क्या हो जाएगा, बाधा पहुंचाना, हिंडर करना, अपोज करना, उसका विरोध करना, थ्वार्ट, ये सब मीनिंग हो जाएगा जो असिस्ट का antonym हो जाएगा। अगला वर्ड है एश्योरेंस। एश्योरेंस का मतलब आश्वासन, विश्वास, भरोसा, निश्चय, प्रत्याभूति, आत्मविश्वास, बीमा, अधिकार पत्र। ये इतने सारे हिंदी मीनिंग इसलिए दिया हूँ क्योंकि आपको इसका मतलब समझने में आपको परेशानी ना हो। आप एक से नहीं, दो से नहीं, तीन से नहीं, चार से नहीं, पाँच से आप इसका पूरा मतलब समझ सकते हैं। एक मीनिंग का बहुत सारा मतलब निकलता है। तो जैसे आश्वासन, विश्वास, भरोसा, बीमा, अधिकार पत्र, ये सब क्या है, थोड़े अलग-अलग मीनिंग है, तो अलग सेंटेंस में इसका अलग मतलब होता है। जैसे इसका synonym दिखा जाए तो guarantee, promise, certainty, belief, pledge और वारंट, तो ये इसका synonym होता है।
गारंटी मतलब विश्वास, प्रोमिस मतलब भरोसा, सर्टिनिटी मतलब निश्चय और बिलीफ मतलब विश्वास और प्लेज मतलब आत्मविश्वास, वारंट अधिकार पत्र। वारंट का मतलब क्या हो जाएगा? अधिकार पत्र। तो ये सब एश्योरेंस का synonym हो जाएगा। अगर antonym का बात किया जाए तो antonym इसका अनसर्टेनिटी, डाउट और हेजिटेंसी होता है, यानी कि जिस पर हमको विश्वास नहीं है, निश्चित नहीं है, तो अनिश्चितता, अनसर्टेनिटी, डाउट जिसमें संदेह हो, हेजिटेंसी हो, जिस पर विश्वास नहीं हो, तो वो उसका विपरीत हो जाएगा एश्योरेंस का। अगला वर्ड है एस्टोनिंग, जिसका मतलब होता है आश्चर्यजनक, विस्मयकारी, विस्मयजनक, अद्भुत। अभी हमने पढ़ा था अमेजिंग, जिसका मतलब आश्चर्यजनक, बहुत खूबसूरत, तो वही वर्ड यहाँ पर है एस्टोनिंग, जिसका synonym सरप्राइजिंग भी बोल सकते हैं, एस्टाउंडिंग भी बोल सकते हैं, अमेजिंग आ गया, फैबुलस, इनक्रेडिबल और मार्वेलस। तो भी हमने इसको देखा था, जिसका antonym हो जाएगा डल, अनइम्प्रेसिव, बोरिंग, जो दिखने में बोरिंग कर दे, अनइम्प्रेस हो जाए, जिससे जो इम्प्रेस नहीं कर पाए, डल हो। अगला वर्ड है अटेन। अटेन का मतलब पाना या प्राप्त करना या किसी चीज़ पर पहुंचना, उपलब्धि होना या सिद्ध करना। इसका synonym हो जाएगा achieve, accomplish, reach, gain, get या रियलाइज। इसका antonym अगर प्राप्त करना का क्या हो जाएगा? खो देना, तो यानी डेजर्ट, फॉरफिट, किसी चीज़ को खो देना, चाहे वो आप पैसा हो, चाहे अधिकार हो, चाहे किसी के प्रति विश्वास हो, अगर आप खो देते हैं तो उसको वहाँ पर फॉरफिट वर्ड यूज कर सकते हैं। सरेंडर, यानी कि अगर आप कोई लक्ष्य हो वहाँ पर पहुँच नहीं पा रहे हैं, उसको प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, तो आप उसको क्या कर देंगे? सरेंडर कर देंगे, यानी कि समर्पण कर देंगे। तो अटेन का ये antonym हो जाएगा डिजर्ट, फॉरफिट और सरेंडर। अगला वर्ड है अटेंटिव, जिसका मतलब सावधान, सतर्क, एकाग्र, चौकस, चौकन्ना, भद्र या शिष्ट होता है। किसी चीज़ के प्रति सावधान, जिसका synonym हो जाएगा intent, heedful, regardful, considerate, responsive. इसका antonym हो जाएगा हीडलेस, जो सतर्क नहीं हो, असावधान हो, इनअटेंटिव हो, नेग्लेक्टफुल हो। अगला वर्ड है ऑस्पिशियस, जिसका मतलब होता है शुभ, मांगलिक, संपन्न, सौभाग्यशाली या शुभकारी, जिसका synonym opportune, propitious, favourable, timely, benign और फॉर्चुनेट। अगर इसका antonym देखा जाए तो होपलेस, जो सौभाग्यशाली नहीं हो, आशाहीन हो, अनलकी हो, दुर्भाग्यशाली हो, इल फेटेड हो, मतलब वो शुभ नहीं हो। अगला वर्ड है ऑथेंटिक, जिसका मतलब होता है असली, प्रमाणिक, यथार्थ, वास्तविक, विश्वसनीय, सच्चा या अधिप्रमाणित हो।
किसी चीज़ के द्वारा प्रमाणित हो, तो उसका synonym हो जाएगा credible, genuine, trustworthy, valid, real या ओरिजिनल। antonym का बात करें तो काउंटरफीट, फेक या अनरियल, जो असली नहीं हो, नकली हो, अवास्तविक हो। अगला वर्ड है ऑटोनोमस। ऑटोनोमस का मतलब होता है स्वायत्त, स्वायत्तशासी, स्वतंत्र या आत्मनिर्भर, जो खुद पर निर्भर हो, किसी और पर डिपेंड ना करता हो। तो उसी तरह से आप यहाँ देख रहे होंगे कि synonym हो जाएगा उसका फ्री, मतलब जो स्वतंत्र हो, इंडिपेंडेंट हो, किसी पर डिपेंड नहीं हो, सॉवरीन हो, सेल्फ गवर्निंग हो, सेपरेट हो, अलग हो, किसी चीज़ किसी से उसका मतलब नहीं रहता है, वो खुद पर स्वतंत्र है, अनरिस्ट्रेंड। इसका अपोजिट हो जाएगा डिपेंडेंट, जो किसी पर डिपेंड करता हो, बाउंड हो, जो किसी से बंधा हुआ हो, सेपरेट नहीं हो, बाउंड हो, सब्जेक्ट। तो ये सब उसका antonym हो जाएगा। तो ये आज का वीडियो यहीं तक रहेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।